Welcome back. Test number 46 है फॉर यूपीएससी प्रीलिम्स 2019 एग्जामिनेशन के लिए। जीएस पेपर उनकी टेस्ट सीरीज़ है। एक प्रश्न आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, इसका आंसर दे दीजिए। पृथ्वी दिवस 2019 जो आज मनाया जा रहा है उसकी थीम क्या है इनमें से? बेल आइकन को प्रेस रखिएगा फॉर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। वीडियो के नीचे है डिस्क्रिप्शन Playlist का, सारे के सारे टेस्ट वहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर वन है, देखिए आज 22 अप्रैल 2019 को विश्व भर में पृथ्वी दिवस मनाया जा रहा है। इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी दिवस को हर साल पृथ्वी दिवस नेटवर्क नामक संगठन के द्वारा शुरू किया जाता है। इस साल की थीम एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन है। देखिए पहला तो करेक्ट है, लेकिन इस साल की जो थीम है एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन नहीं है, ये गलत है। ये 2018 की थीम थी। इस साल की थीम है प्रोटेक्ट our species, तो केवल एक यहाँ पर ही करेक्ट होगा। तो पृथ्वी दिवस को हर साल पृथ्वी दिवस नेटवर्क नामक एक संगठन के द्वारा शुरू किया जाता है। इस साल 2019 की जो थीम है वो है प्रोटेक्ट our species. क्या है? Protect our species. और 2018 की जो थीम थी वो थी एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन। पृथ्वी दिवस को राष्ट्रीय दिवस मनाया जाने का विचार सर्वप्रथम जो दिया था वो गेलॉर्ड नेल्सन ने दिया था, ये नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट है पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बयानवे के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है, उन पर विचार कीजिए। पृथ्वी शिखर सम्मेलन, इसका आयोजन संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में किया गया। इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो सतत विकास लक्ष्यों को हासिल करना है। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर जो है वो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा, सतत विकास के लक्ष्यों को हासिल करना, लेकिन ये उन्नीस सौ तिरानवे नहीं है, ये उन्नीस सौ बयानवे है। क्या है? उन्नीस सौ बयानवे है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केवल टू, केवल दूसरा हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बयानवे में भारत से संबंधित, सॉरी सॉरी विकास से संबंधित किन मुद्दों को शामिल किया गया था बताइए। देखिए पहला है एजेंडा 21, पर्यावरण तथा विकास पर रियो घोषणा, जैव विविधता पर सम्मेलन सीबीडी, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यूएनएफसीसी। तो इनमें से जो हैं देखिए सारे के सारे ये पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बयानवे से संबंधित ये मुद्दे हैं। एजेंडा 21 भी है जो सतत विकास से संबंधित है, पर्यावरण तथा विकास पर यह घोषणा भी है, जैव विविधता पर सम्मेलन भी है और संयुक्त राष्ट्र परिवर्तन पर संयुक्त जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क UNFCCC भी है। तो सारे के सारे हो जाएंगे यहाँ पर वन टू थ्री और फोर। देख लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए।
तो देखिए, पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बयानवे में निम्नलिखित यह सभी मुद्दे शामिल किए गए थे, जैसे एजेंडा 21, पर्यावरण तथा रियो विकास पर रियो घोषणा, जैव विविधता पर सम्मेलन और जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र framework convention. Question number four है, पृथ्वी दिवस निम्नलिखित में से किन संकटग्रस्त या इंडेंजर्ड जीवों की रक्षा करने के लिए साथ में मिलकर चलने की बात करता है या आपसी भागीदारी की बात करता है? प्रवाल भित्ति, मधुमक्खी, जिराफ और व्हेल मछली। उपयुक्त में से कौन से सही है इनमें? तो देखिए, जो पृथ्वी दिवस है, जो इंडेंजर्ड स्पीसीज जितने भी जीव हैं उनके साथ मिलकर चलने की बात करता है, उनके संरक्षण की बात करता है, और ये सारे के सारे जीव उनमें शामिल हैं। कोरल रीफ भी है, मधुमक्खी भी है, जिराफ भी है, व्हेल मछली भी है, इसके अलावा छोटे कीड़े मकोड़े, हाथी, तो डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो ये सारे जीव हैं जो पृथ्वी दिवस इन सभी संकटग्रस्त जीवों के साथ मिलकर चलने की बात करता है। प्रवाल भित्ति भी, जिराफ भी, मधुमक्खी, व्हेल मछली भी, हाथी भी और कीड़े मकोड़े भी, क्योंकि सारे के सारे मिलकर देखिए एक तरह से बायोडाइवर्सिटी इकोसिस्टम का निर्माण करते हैं जो इम्पोर्टेंट है अपनी अर्थ के लिए। पांचवा प्रश्न है, देखिए लोकपाल अभी न्यूज़ में था कुछ समय पहले, लोकपाल के संदर्भ में लोकपाल बिल पास हो गया। लोकपाल के संदर्भ में कुछ कथन है, उन पर विचार कीजिए। लोकपाल को राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, करेक्ट है। भारत के पहले लोकपाल मुकुल रोहतगी बनाए गए हैं, मुकुल रोहतगी नहीं बनाए गए हैं, गलत है। पिनाकी चंद्र घोष बनाए गए हैं। विश्व के कुछ देशों में लोकपाल को ओम्बुड्समैन स्कैंडिनेवियन देशों में बोला जाता है, करेक्ट है। तो सेकंड तो इनकरेक्ट हो गया, तो एलिमिनेट कर दो, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, केवल एक और तीन हो जाएगा। तो देखिए लोकपाल को राष्ट्रपति के द्वारा ही अपॉइंट किया जाता है। पहले जो भारत के लोकपाल बनाए गए हैं, ये नाम याद रख लिए, पिनाकी चंद्र घोष। विश्व के कुछ देशों में लोकपाल को ओम्बुड्समैन का नाम दिया जाता है या कहा जाता है। छठा प्रश्न है, लोकपाल चयन समिति इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है यूपीएससी के लिए। निम्नलिखित में से कौन-कौन शामिल होते हैं? भारत के प्रधानमंत्री, लोकसभा का अध्यक्ष, भारत का महान्यायवादी या भारत का मुख्य न्यायाधीश, बताइए कौन-कौन होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो देखिए भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, लोकसभा का अध्यक्ष भी होते हैं और भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत के मुख्य न्यायाधीश रहते हैं। भारत का महान्यायवादी इसमें नहीं रहते हैं। तो कौन सा हो जाएगा इसका? इसके अलावा एक दो शख्स और होते हैं, लोकसभा में विपक्ष का नेता अगर सत्ता है तो, और एक और होते हैं वो होता है एक एमिनेंट ज्यूरिस्ट होता है, राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किया गया। तो इसका फिलहाल आंसर हो जाएगा एक, दो और चार हो जाएगा।
तो देखिए वन, टू और फोर लोकपाल चयन समिति में निम्नलिखित जो लोग हैं वो शामिल होते हैं। एक तो भारत के प्रधानमंत्री, लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा में विपक्ष का नेता। इस बार कोई भी लोकसभा में विपक्ष सरकार तो है ही नहीं, क्योंकि वो पर्याप्त मानदंडों तक उन्होंने वोट ही हासिल नहीं कर पाए, तो इसलिए कोई भी नहीं था। अब जो चौथे नंबर पे हैं वो हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश इसमें शामिल होते हैं और एक राष्ट्रपति के द्वारा जो मनोनीत जूरी का सदस्य होता है, मतलब एमिनेंट जूरिस्ट होता है। और इस साल के जो एमिनेंट जूरिस्ट हैं वो चौदहवें महान्यायवादी रहे, former attorney general of India रहे थे, उनका नाम है मुकुल रोहतगी। मुकुल रोहतगी जो इस एमिनेंट जूरिस्ट के सदस्य थे, मतलब मनोनीत थे जो राष्ट्रपति के द्वारा चुने गए थे इसमें लोकपाल चयन समिति में। यानी देखा जाए तो इस बार जो पिनाकी चंद्र घोष का चयन किया गया है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिलकर, लोकसभा के अध्यक्ष ने मिलकर और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने मिलकर और मुकुल रोहतगी ने मिलकर किया है। याद रखिएगा इसको। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लोकपाल को ओम्बुड्समैन कहा जाता है। ओम्बुड्समैन शब्द स्वीडन से लिया गया है। विश्व का पहला ओम्बुड्समैन 1809 में बनाया गया। देखिए पहला स्टेटमेंट तो यहाँ पर करेक्ट है, लोकपाल को ओम्बुड्समैन का नाम दिया जाता है स्कैंडिनेवियन कंट्रियों में। ओम्बुड्समैन शब्द स्वीडन से लिया गया है, ये भी करेक्ट है। देखिए विश्व का पहला ओम्बुड्समैन 1809 में बनाया गया, ये गलत है। देखिए 1809 में नहीं बनाया गया, 1809 में तो ओम्बुड्समैन शब्द आया था, तो यहाँ जो सही हो जाएंगे केवल एक और दो हो जाएंगे, याद रखिए इसको। आठवां प्रश्न है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा लिखाई गई निकाली गई विश्व भ्रष्टाचार रिपोर्ट 2018 के संदर्भ में 140 देशों की सूची में भारत का कौन सा स्थान रहा है बताइए। अट्ठावन, अठहत्तर, eighty eight, sorry for this, चलिए इनमें से बता दीजिए कौन सा स्थान रहा है, इन्हीं में से एक आंसर है। तो देखिए अठहत्तरवां स्थान रहा है 2018 में, 2019 की रिपोर्ट अभी तक आई नहीं है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल निकालती है विश्व भ्रष्टाचार रिपोर्ट डेली, मतलब वार्षिक तौर पर। तो इसमें 140 देशों की सूची में भारत है अठहत्तरवें पायदान पर। देखा जाए तो काफ़ी ख़राब स्थिति है। जिस समय भारत 25 या 30 की स्थिति में होगा उस समय भारत की काफ़ी अच्छी स्थिति होगी। नौवां प्रश्न है, विश्व भ्रष्टाचार रिपोर्ट 2018 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर फिर से विचार कीजिए। इसमें शीर्ष रैंक पर, सॉरी फॉर this, ये रैंक है, रैंक, इसमें शीर्ष रैंक पर डेनमार्क है। शीर्ष रैंक पर कौन सा देश है? डेनमार्क है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा है भारत अठारहवें पायदान पर है। देखिए सेकंड स्टेटमेंट तो करेक्ट है, पहला भी करेक्ट है, डेनमार्क ही है शीर्ष रैंक पर। इस रिपोर्ट में स्वीडन का तीसरा स्थान है, तो ये भी करेक्ट है, स्वीडन का तीसरा स्थान है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? तो तीनों के तीनों यहाँ पर सही हैं।
तो पहले स्थान पर जो शीर्ष रैंक है वो डेनमार्क की है, तीसरे स्थान पर स्वीडन है और भारत का याद रखिए 78 पायदान है, जो ख़राब स्थिति है देखा जाए तो 140 देशों की सूची में। दसवां प्रश्न है, लोकपाल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लोकपाल एक संस्कृत भाषा का शब्द है। देखिए करेक्ट है, लोकपाल एक संस्कृत भाषा का ही शब्द है। भारत की संसद में पहला लोकपाल बिल 1968 में लाया गया था, उसके बाद यह आठ बार फेल रहा। देखिए ये भी करेक्ट है, इसका मुद्दा तो बहुत सालों से है। लोकपाल बिल को पास करवाने में अन्ना हजारे का महत्वपूर्ण योगदान रहा है, ये सभी को पता है। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर फिर से करेक्ट हो जाते हैं। अधिकतर स्टेटमेंट तीनों करेक्ट हो गए हैं ताकि एमसीक्यू के फॉर्म में आपको लंबे समय तक अब याद रह जाएगा। तो बेल आइकन को प्रेस रख लीजिए फॉर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। किसी भी समय वीडियो आ सकती है। लिंक Playlist का वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर उसको रिवाइज़ कर लो अच्छे से। टाइम कम है, आठ से दस घंटे पढ़ाई कीजिए, अच्छे से रिवाइज़ कीजिए। Thanks for watching.